नमस्कार मैं राजेंगर साहो के यह एक छोटा सग्गेम है जो 22 मुव में खतम हुआ रेती उपनिंग में खिला गए है रेती उपनिंग के स्टार उते नाइट ट्वेफ तरी ब्लैक बीफाइ खिलता है वाइट इफोर तो इफोर इसले के लागी बिशेफ से पॉन को मार सकत है पॉन अन्सपोर्टेड है यह ने बिशेफ टू बी सेवन पहले के लागे सफ़ेद के ईफोर पॉन के उपर आटा गए ईफोर भी अन्सपोर्टेड है तो इसने ईफाइ खिला और ब्लैक ने एशिक्स खिलके पॉन को सपोर्ट किया डीफोर इफोर बिशब डी थ्री, सी फाइ, सी थ्री, डी शिक्स, नाइट टू डी टू, विशे नाइट टू डी टू लिए यह सोचके लेते है नाइट टू डी टू कि यह जो ब्लैक का बिशब है, बी सेवन पे बेटा वो इस नाइट को मार सकता है और इसके लिए क्वीन को एंगेज रहना पड़ता है, नहीं तो कैसल डिस्टर्ब होता है, तो यह नाइट टू है, वो डी सेवन पे लेने से उसको सपोर्ट मिल जाता है, और क्वीन फ्री हो जाते है, तो लेकिन यहाँ इमर्जंसी नहीं थे, यह कैसल कर सकता था यहां प मार देता था, तो वो भी अच्छी मूर रहती थी, नाइट डी सेवन खेला, क्वीन टू, सी टू इसने खेला, अभी यह सोचके कि यह जो बीशप है, इसको इलिमेट करने के कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि बहुत स्ट्रांग बीशप होता है, पूरा डाइगोनल पे हुआ है, तो इसने सोचा कि क्वीन एक तो निकाल देते हैं इसके पीन से और बाद में बीशप को थ्रेटन करते हैं, लेकिन यह डाइरेक्ट भी कर सकता था, मतलब यह बीशप टू, इसको थ्रेटन कर सकता था, और उसको यह नाइट का सपोर्ट है, डी टूप के उपर ज बीशप एफोर, बीशप क्रोस एफोर, नाइट क्रोस एफोर, सी क्रोड एफोर, और बीशप टू, जी फाए, एक क्वीन को थ्रेट देता है, इसको नाइट का सपोर्ट है, तो इस तरह से हो सकती थी मुव हो, वापस चल दे, तो हम लोगे आप एता हां थे, क्वीन टू, सी टू खेला, इसके बाद सी क्रोल डीफोर, ब्लैक ने खेला, सी क्रोल डीफोर, रूख टू, सी एट, रूख इसने सी एट पहलाके क्वीन को थ्रेटन किया, तो क्वीन को अभी लाना चाहिए, क्वीन टू, बीवन, Q2 Q2 A5 इसने खिला भी यह क्या सोचता है कि Q2 A5 पिलाके जो नाइट है वो पीन हो जाएगा किंग के साथ और फिर यह दूसरा नाइट जो F3 उसको विशेप से मार सकते है तो नाइट पीन होने से और Q2 भी आ नहीं है तो यह उसको G2 पांड से मारना पड़ेगा और यह कैसल इसका डिश्टब हो जाएगा लेकिन वो इतनी अच्छी मूँ नहीं है यहाँ पे पांड ले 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 था तो अच्छा रहे था था दा डी क्रोस फाई तो ट्विन टू A5 खेला कैसल डी क्रोस इफाई डी क्रोस इफाई नाइट टू डी सेवन स्वरी नाइट टू E सेवन बिशप क्रोस हेज सेवन अभी इसने देको अच्छा नहीं खेला इसने यह बिशप से पांड को मार सकता है एक तो क्या होता है कि यह फाईल जो है ओपन हो जाती है इस रूप के लिए वो कभी भी करना नहीं चाहिए क्योंकि अटेक करना है उससे आसन रहता है और दूसरा है कि यह बिशप लॉक हो जाएगा अगर यह पांड को उपर लेता है जी सिक्स के उपर तो वो बिशप लॉक हो जाएगा तो उससे अच्छा यह था कि एफ फोर खिलता और यह पांड को थ्रेट देता अगर उसने कुछ नहीं किया तो पांड मार के क्विन को थ्रेट हो जाती थी तो बीशप क्रोस है सेवन किला इसने जी सिस करके बीशप को लॉक कर दिया अभी नाइट उसकी सहायते के लिए आ सकता है तो नाइट जी फाइस निलिया ने तो रूक उसको मार देगा लेकिन अब बीशप लॉक हो गया तो मारा है गया समझो कि काम का नहीं कुछ भी शब हो मूँ अच्छे नहीं थी अभी नाइट क्रोस E5 इसने खेला एक्चुली क्वीन को इसने वापस लेके जाना चाहे था इधर क्वीन को रखने के कोई जरूरत नहीं थी तो क्वीन टू सी सेवन खिलना चाहे था और फिर अगर यह एकदम ब्लंडर मुव हो जाते है एक फूर क्योंकि यह बिशप एज सिक्स यहां पे खिलता है नाइट को मार देगा नाइट को मारने से वो बिशप को भी मार देगा लेकिन एक क्रोस बीशिक्स और यह बिशप क्रोस जीप आए भी बिशप गया और यह नाइट गया और यह बिशप भी चला गया उसको सपोर्ट आउसका तो इस तरह से हम यहां पे थे नाइट क्रोस जीप आएके लगाया इसके बाद सपेद के लिए सपेद ने खेला यह एप फोर और नाइट को थ्रेटन गया तो इससे अच्छा यह बी फोर किलके क्वीन को थ्रेटन कर सकता था तो सपोर्ट था तो नाइट को थ्रेटन किया इसने क्वीन इसने दे लिए बी सिक्स के उपर चेक दिया किंग टो एच वन नाइट टो जी फोर आ और एच थ्री इसने किला तो इस त्री यह नाइट को थ्रेटन करके क्या करना है Nosika क्या देखना चाहिए कि थ्रेड पे का आप एच अव्लियूट यह बीशप से बैठे़ है यह जी तू को बड़ी थ्रेट है G2 को मार सकता है तो यह diagonal रोकना चाहे था उसने Knight 2 F3 खेलना चाहे था तो H3 खेला इसने Knight 2 F6 अब इसने भी क्या होता है कि immediate reaction होते है कि अपने किसी piece को threat है तो उसको वहाँ से भगाओ तो इसने Knight को भगाया F8 के उपर actually आच्छी मूर थी यह दूसरा Knight है वो यह F5 पे लेता तो F5 पे Knight लेने से इसके बाद वह Knight आ सकता है E3 के उपर E3 के उपर आके वो Rook को और G2 Pawn को threaten करता है तो G2 Pawn के उपर अच्छा हो जाता था वो तो इसने चलो Knight 2 F6 खेला उसके बाद B3 खेला सपेद ने Knight क्रोस H7 Bishop लिया Bishop 2 B2 अब इसने क्या क्या चलो आपने Knight को लेके यह जो डाइगोना लेना वो ब्लॉक करने के सोचना चाहे था उसने तो Knight 2 E4 अच्छी मू रहती लेकिन यह पीछे पड़ा यह रूप के पीछे और इसने Bishop B2 के उपर लिया तो Bishop B2 तो Knight क्रोस G5 Bishop क्रोस H8 रूप को लिया तो Queen E3 पे ले लिया इसने अभी देखा Queen से H3 को मारके चेक लग सकता है हाँ और फिर बहुत कटिन परिसी थी यहाँ पे निर्मान हो जाती है तो इसने सपेद ने यह Knight मार दिया F क्रोस G4 हाँ बार बार यह कॉंपेटर बता रहे के इसको ब्लॉक करना चाहे था Diagonal को मतलब Knight 2 F3 खेलना चाहे था तो F क्रोस G5 किया इसने तो क्विन क्रोस H3 और किंग G1 और क्विन क्रोस G2 और चेकमेट तो G2 पे फाइनल इस दाइगोनल पे उसने चेकमेट किया तो चेकमेट कैसे किया अभी आपको समझ में आ है तो हम लोग वापस चलते हैं Queen E3 अभी यहाँ पे आप सोचो कि उसने क्या करना चाहे था वाइट ने क्या खेलना चाहे था कि जिससे उसने चेकमेट नहीं होता है सोचे इसके अबर Obviously Knight to F3 Knight बीच में ़ाना चाहे था Block करना चाहे था कि तो Knight Cross F3 कर सकता था Rook Cross F3 कर सकता था Bishop Cross F3 कर सकता था Queen to G1 Queen Cross G1 King Cross G1 इससे वो मेट बच सकता था और खेल थोड़ा लंबा वो जाता था एक्चुली अब ब्लैक जो है वो छे पॉइंट प्लस है एक बीशप और एक नाइट तो ब्लैक की जीत होने के संभावना चाहता है लेकिन यहां पे मेट ऐसे टल सकता था तो देखने के लिए धन्यवाद कुरुपए देखते रहे चोटे चोटे खेलों से आपको बहुत सीखने को मिलता है